Hello everyone and welcome in my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम अपनी वेबसाइट में jQuery का कोड इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सो, देखते हैं कि कितने वेज़ हैं जिनसे हम jQuery का कोड इम्प्लीमेंट करेंगे या किस तरीके से हम कर पाएंगे। सो, देखने के लिए चलते हैं स्क्रीन की तरफ। So let's have a look on my screen and let's begin. So first of all हमें एक फ़ाइल क्रिएट कर लेना है, एक HTML file, जो कि आप देख सकते हैं मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ my file dot H T M L के नाम से। एंड इस फाइल को मैंने सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में भी ओपन कर रखा है एंड साथ ही साथ इसको मैं गूगल क्रोम में भी ओपन कर चुका हूँ। सो, अभी के लिए अगर आप देखेंगे तो सिंपली यहाँ पे जो HTML का सिंटैक्स है वो मैंने यहाँ पे लिख रखा है और यहाँ पे हमारा हेड पार्ट आ गया, देन बॉडी का पार्ट, एंड यहाँ पे सिंपल एक एच वन हेडिंग है जिसमें आज का जो हमारा टॉपिक है jQuery implementation वाला वो यहाँ पे लिखा आ रहा है। तो देख लेते हैं कि कितने वेज़ हैं jQuery को कनेक्ट करने के आप, आपकी जो वेबसाइट है उसके साथ किस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं, वो आज की इस वीडियो में हम कवर आउट करने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे आपको ले चलता हूँ jQuery की ऑफिशियल वेबसाइट पे जो कि है jQuery dot com। तो आपको यहाँ पे चले जाना है jQuery dot com पे एंड then यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अभी जो करंटली वर्जन चल रहा है वो 3.7.1 है। तो इस पर सिंपली अगर आप क्लिक करते हैं तो ये आपको इस पेज पे ले जाएगा, यहाँ से आप इसको ईजीली डाउनलोड कर सकते हैं। सो अभी अगर आप यहाँ पे देखेंगे, जब भी मैंने उस पर क्लिक किया तो अगेन यहाँ पे मेरे सामने वही वाला लिंक आ चुका है और यहाँ पे आ रहा है download the uncompressed development version, फिर आ रहा है download the map file, download blog post with release notes, फिर स्लिम बिल्ड, फिर ये फिर ये। इट मीन्स यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो डिफरेंट टाइप्स आ रही हैं, डिफरेंट टाइप्स यहाँ पे लिखी आ रही हैं, ठीक है। सो इसमें से आपको कौन सी वाली डाउनलोड करना है, किस तरीके से करना है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप देखेंगे ये बटन आ रहा है डाउनलोड jQuery का, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो अभी अगर आप देखेंगे तो ये जो हमारे सामने कोड आ रहा है ये बेसिकली अनकम्प्रेस्ड कोड है। अनकम्प्रेस्ड कोड से क्या मुराद है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जितना भी कोड है इसमें आपको बिल्कुल भी समझ नहीं लग रही होगी क्योंकि यहाँ पे कोई स्पेस ऐड ही नहीं करी गई। मतलब यहाँ पे जितना भी आप देखेंगे कोड एक ही लाइन के अंदर इंजेक्ट कर दिया गया है और मतलब अजीब सा वो आपको देखने में नज़र आ रहा है। लेकिन अगर मैं बैक जाता हूँ और मैं अनकम्प्रेस्ड पे क्लिक कर देता हूँ, अनकम्प्रेस्ड में क्या होगा, वही वाला कोड, मतलब ये वही कोड है जो पिछली जो अभी मैंने आपको फाइल चेक करवाई थी उसके अंदर था, लेकिन वहाँ पे वो कंप्रेस्ड फॉर्मेट में था, कंप्रेस हुआ पड़ा था। लेकिन यहाँ पे ये अनकम्प्रेस्ड है, मतलब कि यहाँ पे आप देखेंगे तो ब्रैकेट्स बाकायदा ऐड की गई हैं, स्पेसेस ऐड की गई हैं। इट मीन्स कि ये अनकम्प्रेस्ड कोड है। लेकिन आपको अब ऐड कौन सा करना चाहिए, ऐड तो आप दोनों ही कर सकते हैं, मसला नहीं है, लेकिन अनकम्प्रेस्ड कोड और कंप्रेस्ड कोड जो है इन दोनों में सिर्फ एक ही डिफरेंस है, वो ये कि अगर आप अनकम्प्रेस्ड कोड मतलब ये वाला जो कोड है इसको आप यूज़ करेंगे तो ये आपकी वेबसाइट की लोडिंग में थोड़ा सा टाइम इंक्रीज़ करेगा, मतलब लोडिंग टाइम थोड़ा सा इंक्रीज़ हो जाएगा क्योंकि इतना सारा कोड है और इसमें स्पेसिस भी हैं तो स्पेसिस को भी वो लोड करते हुए टाइम लेगा। लेकिन अगर आप अनकम्प्रेस्ड वर्जन यूज़ करेंगे तो उसमें स्पेसिस वगैरह को डेफिनेटली है ही नहीं है, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ वही टाइम लगेगा जो jQuery के एक्चुअल कोड को एग्जीक्यूट होने के लिए लगना है, तो उसमें आपका थोड़ा सा लोडिंग टाइम आप कह लें कम हो जाता है। तो ज़्यादातर लोग जो हैं वो अनकम्प्रेस्ड वाला जो वर्जन है उसको यूज़ करते हैं, तो आप भी को यूज़ कर लें तो बेहतर रहेगा। देन इसके बाद यहाँ पे आ जाता है download the map file for jQuery। Map file basically इनकी अपनी फाइल है, जिससे कि मतलब आई थिंक jQuery को मैप वगैरह किया गया है, इसका मुझे इतना आइडिया नहीं है, तो इसकी तरफ हम नहीं जाते। हमें जस्ट jQuery को चूँकि लिंक करना है तो सिंपली हमें download the uncompressed development version of jQuery इस पर हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पे इस पर क्लिक करके यहाँ पे राइट क्लिक करके सेव कर लेंगे, मतलब इसको कॉपी करके यहाँ आप बैक अगर जाते हैं यहीं पे राइट क्लिक करेंगे, सेव लिंक एज पे क्लिक करेंगे, देन जहाँ पे भी आपको इसको डाउनलोड करना है वहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसका नाम रख रहा हूँ jQuery.js, इस नाम से मैं इसको सेव करने वाला हूँ और मैंने इसको डेस्कटॉप पे ही सेव किया है। Let me show you. So यहाँ भी आप देख सकते हैं कि jQuery.js के नाम से सेव हो चुकी है। अब अगर आप देखेंगे एक चीज़ आपने नोटिस की हो कि हमारी जो फाइल है वो भी डेस्कटॉप पे है और बिल्कुल उसी लोकेशन में jQuery.js जो है पड़ी हुई है। हम ऐसा कर लेते हैं कि अपनी जो फाइल है my file dot H T M L उसको हम एक फोल्डर में कर लेते हैं। यहाँ पे मैं एक फोल्डर बना लेता हूँ वेबसाइट के नाम से और वेबसाइट के फोल्डर के अंदर मैं माई फाइल को भी ऐड कर लेता हूँ और jQuery.js को भी। तो सिंपली मैं कट करूँगा और इस फोल्डर के अंदर आके मैं यहाँ पे पेस्ट कर लूँगा और यहाँ पे हम एक और फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं JavaScript के नाम से, या जे एस के नाम से कर लेते हैं, शॉर्ट रहेगा थोड़ा। तो जे एस के अंदर हम jQuery को ऐड कर लेते हैं। आप डायरेक्टली भी कर सकते थे, लेकिन चूंकि वहाँ पे फाइल्स बहुत ज़्यादा थी डेस्कटॉप पे तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ले आया। मैंने कहा आपको जो है वो ईजिली यहाँ पे क्लियरली शो हो जाएगा। तो सिंपली जे एस के फोल्डर के अंदर jQuery.js की जो फाइल है उसको मैंने यहाँ पे रख दिया है। अब हमें जस्ट एक काम ये करना पड़ेगा, चूँकि हमने माई फाइल की लोकेशन चेंज की है तो इस फाइल को मैं क्लोज़ करूँगा और क्लोज़ करने के बाद मुझे इसको ब्राउज़र में भी दोबारा ओपन करना पड़ेगा और सबलाइम में भी दोबारा ओपन करना पड़ेगा। सो बजाय फाइल को ओपन करने के मैं यहाँ पूरा का पूरा फोल्डर ही ओपन कर लेता हूँ। ओपन फोल्डर पे जाऊँगा, वेबसाइट का फोल्डर जो है पूरा का पूरा यहाँ पे ओपन कर लूँगा। इससे क्या होगा, ये जे एस का जो अंदर हमने उसके फोल्डर क्रिएट किया था वो भी यहाँ पे शो हो चुका है, jQuery की फाइल भी यहाँ पे आ चुकी है और बिल्कुल इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो my file dot H T M L जो है वो भी यहाँ पे हमें शो हो रही है। तो अब हम ये देखने वाले हैं कि इस jQuery की फ़ाइल को हम किस तरीके से अटैच कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। उससे पहले हम इस फाइल को अगेन एक दफ़ा ब्राउज़र में भी ओपन कर लेते हैं। आ, मैं यहाँ पे डबल क्लिक कर रहा हूँ। सो इसको हम क्लोज़ कर देंगे। यहाँ पे ये डेफिनेटली हमारे सामने आ चुका है। अब हमें इसमें jQuery को लिंक करना है। लिंक करने के काफ़ी सारे तरीके हैं। पहला तरीका तो ये, जस्ट लाइक मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया और डाउनलोड करने के बाद आप इसको यहाँ पे अटैच कर देंगे इस फाइल के अंदर। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे आके स्क्रिप्ट लिखूँगा। बेसिकली जब भी आपको पता है कि JavaScript का आपने कोड लिखना होता है तो आप स्क्रिप्ट के टैग्स यूज़ करते हैं और इसके अंदर आप कोड करते हैं। लेकिन अब चूँकि jQuery है तो उसका हमें फ़ाइल लिंक अटैच करना है और आपको याद होगा कि जब हम एक एक्सटर्नल JavaScript का कोड अटैच करते थे तो हम क्या करते थे, अगेन स्क्रिप्ट के ही टैग्स लेते थे, लेकिन वहाँ पे सोर्स के नाम से हम एक एट्रीब्यूट ऐड करते थे और उसके अंदर हम उस फाइल का पाथ जो है वो दे देते थे। तो जस्ट लाइक अभी हमें jQuery वाली पाथ, उसका फाइल का पाथ देना है तो हमें इसी तरह से करना पड़ेगा। सोर्स का एट्रीब्यूट यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे हम लिखेंगे J S slash jQuery dot J S, save कर दूंगा। तो अब ये आप समझ सकते हैं कि jQuery जो है वो इस पेज पे अटैच हो चुकी है। सेव करूँगा, देन यहाँ पे आके मैं रिफ़्रेश करूँगा, सो कंट्रोल यू प्रेस करता हूँ एंड ये हमारे पास यहाँ पे आ रहा है, इसमें मैं क्लिक करूँगा। सो अभी आप देख सकते हैं कि ये अटैच्ड है। अब हमें क्या करना है कि इसको टेस्ट करना है कि क्या jQuery का कोड एक्चुअल में काम भी कर रहा है हमारी वेबसाइट पे या नहीं कर रहा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम jQuery का एक छोटा सा शॉर्ट कोड यहाँ पे लिख लेते हैं और देखते हैं कि वो काम करता है या नहीं करता। तो मैं यहाँ पे आ जाऊँगा और स्क्रिप्ट के टैग्स ओपन करूँगा। सो इसमें आपको एक चीज़ याद रहे कि स्क्रिप्ट के टैग आप जब भी ओपन करेंगे तो आपको इस स्क्रिप्ट मतलब जो jQuery जहाँ पे आपने लिंक किया है उसको इससे ऊपर नहीं करने हैं। मतलब अगर आप jQuery का कोड इससे ऊपर स्क्रिप्ट के टैग लिख के करेंगे तो वो काम नहीं करेगा, आपको हमेशा उससे नीचे लिखना है। जस्ट लाइक अगर आप यहाँ पे लिखना चाहते हैं, jQuery को फुटर में लेके आना चाहते हैं, तो फिर सारे के सारा जो आपका जे जे एस का कोड होगा, jQuery का कोड होगा, वो उस लिंक से नीचे ही आएगा। तो बहरहाल मैं यहाँ पे भी लिखने वाला हूँ dollar document dot ready. So अभी इसमें आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज़ जो साइंटेक्स है jQuery का वो हम आने वाली नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। अभी के लिए आप जस्ट ये समझ सकते हैं कि इस ये तरीका है jQuery को लिखने का, इस तरीके से हम इसको लिखते हैं या इसका जो कोड है उसको हम यूज़ करते हैं। तो सिंपली यहाँ पे हम लिखेंगे डॉक्यूमेंट डॉट रेडी। इसका मतलब ये है कि जब आपका डॉक्यूमेंट पूरी तरह से लोड हो जाए, रेडी हो जाए, देन उसके बाद यहाँ पे एक फंक्शन रन कर दो। अब इस फंक्शन में क्या रन करना है वो डेफिनेटली हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे। जैसे कि मैं एक अलर्ट चाह रहा हूँ, हेलो वर्ल्ड, सेव करूँगा एंड देन यहाँ पे आऊँगा और मैं रिफ़्रेश करूँगा। Then you can see here कि अभी यहाँ पे हेलो वर्ल्ड को प्रिंट कर रहा है। इट मीन्स कि jQuery का जो कोड है वो यहाँ पे लिंक हो चुका है एंड बिल्कुल प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है। फ़र्ज़ करें कि मैं इसी तरह से रहने देता हूँ JavaScript का कोड, लेकिन यहाँ पे आके स्क्रिप्ट को हटा देता हूँ, सेव करता हूँ, देन यहाँ पे आके रिफ़्रेश करूँगा। सो अभी आपने देखा कि कोई भी अलर्ट हमें शो नहीं हुआ। अब अगर मैं कंट्रोल शिफ्ट आई प्रेस करता हूँ एंड कंसोल में चला जाता हूँ तो यहाँ पे आपको एरर देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पे वो क्या कह रहा है कि my file dot H T M L, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, my file dot H T M L line number twelve के ऊपर एरर आ रहा है कि डॉलर इज़ नॉट डिफाइंड, मतलब कि डॉलर जो है वो डिफाइन ही नहीं है। जबकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे लाइन नंबर ट्वेल्व पे ये डॉलर लिखा आ रहा है। तो इट मीन्स कि ये जब हम jQuery को हमने ऑन किया था तब ही ब्राउज़र इस कोड को समझ पा रहा था। तो इट मीन्स कि अब ये jQuery कनेक्ट हो चुकी है। इस तरीके से हम इसको कनेक्ट करते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि jQuery को आ, मतलब इसका जो कोड है, जस्ट लाइक मैं यहाँ से इसका जो है वो कोड ओपन कर लेता हूँ। सो, अगर आप ये चाहते हैं कि इस पूरे के पूरे कोड को कॉपी करेंगे, कॉपी करके इसको आप यहाँ से ख़त्म करेंगे, ख़त्म करने के बाद आप इसको यहाँ पे लिख देंगे, तो ये भी चीज़ पॉसिबल है। लेकिन अभी आपने देखा कि आपकी जो अपना जो पेज है उसकी लेंथ कितनी ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी है, तो ये चीज़ बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है और किसी भी वेबसाइट में नहीं की जाती। तो सिंपली हमें उसी तरीके से करना है कि इसको एक एक्सटर्नल फाइल के अंदर रख के वहाँ पे लिंक करना है। और नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हम ये भी देखने वाले हैं कि इसको हम CDN के थ्रू किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। अभी तो आपने देखा कि हमने इसको अपने सिस्टम में डाउनलोड किया और डेफिनेटली जब हम सर्वर पे अपनी वेबसाइट को लाइव करेंगे तो हमें jQuery की फ़ाइल को भी लाइव करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि CDN का यूज़ करें, अब CDN क्या होता है, किस तरीके से उसका यूज़ करते हैं, वो डेफिनेटली हम आने वाली नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो देखेंगे कि किस तरीके से जो है उसको कर सकते हैं हम लिंक CDN के थ्रू। बट अभी के लिए हमने ये देखा कि किस तरीके से हम इसको jQuery को लिंक कर सकते हैं अपने वेबसाइट के अंदर या अपनी HTML file के अंदर। तो ये तरीका का था, ये सिंपल एक मैंने साइंटेक्स लिखा जिसमें आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नेक्स्ट आने वाली जो वीडियो है उसमें पहले तो हम बात करेंगे कि CDN के थ्रू हम jQuery को किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो वीडियो होगी उसमें डेफिनेटली हम देखने वाले हैं साइंटेक्स के बारे में कि क्या साइंटेक्स है, किस तरीके से हम इसको लिखते हैं कोड को, और डेफिनेटली उसमें हम ये तमाम चीज़ें डिस्कस करेंगे कि इनको लिखने का क्या मकसद है या किस तरीके से हम इनको लिख सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, अल्लाह हाफिज़।